हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने channel legal help in Hindi में। दोस्तों, इलाहाबाद हाई कोर्ट का एक बहुत ही अहम जजमेंट है जो कि स्पेशल मैरिज एक्ट के ऊपर आया है, जो कि 30 दिनों के नोटिस से संबंधित है। इस जजमेंट में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ये साफ कर दिया कि कोर्ट मैरिज करने वालों के लिए 30 दिन का समय देना और इस बीच 30 दिन का नोटिस पब्लिश करके रजिस्ट्रार के ऑफिस के बाहर लगाना और उस पर आपत्ति आमंत्रित करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती। तो जानते हैं क्या था ये मामला और जजमेंट की पीडीएफ कॉपी के लिए आपको नीचे लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो और जानकारी अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर भी जरूर करिएगा। दोस्तों, कोर्ट मैरिज कौन करना चाहता है? भारत में जहां शादी ब्याह लाखों रुपए का खेल होता है, क्योंकि अब शादियां करना भी स्टेटस सिंबल बन गया है। लोग बढ़ चढ़कर शादियों में पैसा खर्चा करते हैं। ऐसे में कोर्ट मैरिज सिर्फ चंद हजार रुपयों में ही हो जाती है। ये बात किसी के गले नहीं उतरती। भारत में अभी कोर्ट मैरिज को या फिर कोर्ट मैरिज करने वालों को अच्छी नज़र से नहीं देखा जाता और इसका सबसे बड़ा कारण है भारत में लोगों की ये मान्यता कि कोर्ट मैरिज सिर्फ वो लोग ही करते हैं जो कि घर से भागते हैं या फिर इंटरकास्ट या अंतरजातीय विवाह करते हैं। लेकिन 30 दिनों के नोटिस की वजह से ऐसे जोड़ों के लिए कोर्ट मैरिज करना भी आसान नहीं था। ऐसे में इलाहाबाद हाई कोर्ट का जजमेंट इसी बारे में बात करता है और इस तरह के जोड़ों को संरक्षण प्रदान करता है, जिसके बाद अब वो बिना किसी आपत्ति के कोर्ट मैरिज कर सकते हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपना अहम फैसला सुनाते हुए कहा कि स्पेशल मैरिज एक्ट उन्नीस सौ चौवन की धारा 6 के तहत नोटिस पब्लिश करना और धारा 7 के तहत उस शादी पर किसी तरह की आपत्ति को आमंत्रित करना निजता के अधिकार का उल्लंघन होता है। दोस्तों, होता यूं है कि जब भी कोई कोर्ट मैरिज के लिए आवेदन करता है तो कोर्ट मैरिज के लिए 30 दिन का समय दिया जाता है और इस बीच रजिस्ट्रार के ऑफिस के बाहर एक नोटिस पब्लिश करके चिपका दिया जाता है, जिससे अगर किसी को भी उन दोनों कपल की मैरिज से कोई प्रॉब्लम हो या किसी तरह का ऐतराज़ हो तो वो अपना ऐतराज़ जाहिर करके शादी को रुकवा सकते हैं। जस्टिस विवेक चौधरी ने कहा कि इस तरह के नोटिस की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये व्यक्ति के स्वतंत्रता और निजता के मौलिक अधिकार को ख़त्म करता है। कोर्ट ने कहा कि स्पेशल मैरिज एक्ट उन्नीस सौ चौवन के सेक्शन 5 के तहत शादी करने वाला जोड़ा लिखित रूप में विवाह अधिकारी को ये बताएंगे कि इस तरह के नोटिस को पब्लिश किया जाए या फिर ना किया जाए। अगर दोनों पक्ष ऐसा नोटिस लगाने को मना करते हैं तो अधिकारी इस तरह के नोटिस को प्रकाशित नहीं करेगा और आगे के प्रोसीजर को फॉलो करेगा। लेकिन अधिकारी को ये अधिकार मिला हुआ है कि वो दोनों पक्षों की जांच पड़ताल करेगा, जैसे कि उनकी पहचान करना, उम्र का पता लगाना, उन दोनों के बीच लीगल सहमति है या नहीं, इस तरह की बातों से पूरी तरह से संतुष्ट हो जाएगा। अगर वो संतुष्ट नहीं होता तो उनसे प्रमाण पत्रों की मांग भी कर सकता है।
चलिए जानते हैं क्या था ये मामला। कोर्ट में एक बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका दायर की गई थी। आरोप था कि एक लड़की अपने प्रेमी से शादी करने जा रही थी, इस वजह से उसे हिरासत में लिया गया है। दोनों अलग धर्मों से संबंधित हैं। उन्होंने कोर्ट के सामने कहा कि स्पेशल मैरिज एक्ट उन्नीस सौ चौवन के तहत वो शादी करना चाहते हैं, पर 30 दिन के नोटिस की वजह से उनकी शादी में बहुत सारे लोग आपत्ति जाहिर करेंगे, जिसकी वजह से उनकी शादी रुक जाएगी। उन्होंने कहा कि इस तरह का नोटिस निजता के अधिकार का उल्लंघन है। इन सभी बातों पर गौर करते हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए कहा कि किसी भी व्यक्तिगत कानून के तहत इस तरह के विवाह की किसी भी तरह के नोटिस को प्रकाशित करना या फिर आपत्ति को आमंत्रित करने की ज़रूरत नहीं होती और इसकी वजह से लोगों के व्यक्तिगत स्वतंत्रता भी खत्म होती है। तो दोस्तों, ये था इलाहाबाद हाई कोर्ट का एक अहम जजमेंट जो कि कोर्ट मैरिज को लेकर था। I hope कि ये जजमेंट आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर करिए, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए।